मैरिट कपिल्स के लिए जो सबसे इंपॉर्टन रिष्था होता है वो स्वेम उनका जीवन साथी होता है तो अगर जीवन साथी हमारा अच्छा है तो हमारी लाइफ बहुत अच्छे हस्ते हस्ते गुजर जाती है लेकिन अगर कहीं इसमें थोड़ी सी भी रिष्थे में खट तुम कैसी लगती हो मोटी हो गई हो तुम्हारे बाल अजीब से हो गए तुम्हारी स्किन अजीब सी लगती है तो जब हम इस तरीके से अपने लुक्स के बारे में सुनते हैं तो पहली जी सो बहुत खराब लगता है कि यह समय के अकॉर्डिंग बाकी लोग तो बहुत एज इफेक्ट आ रहा है या जिम्मेदारियों का बोज आ रहा है समझ में नहीं आता है कि किस तरीके से अपने आपको अडॉन करा जाए तो फ्रिंट्स जब पहली दफ़ा यह स्रेट्मेंट सुनो तो बहुत दिल में तीर की तरह लगता है लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह भी है कि ऐसा तो नहीं कि yes हमारे लुक्स बहुत जादा खराब हो रहा और अगर इन लुक्स को थोड़ा है सही करा जा सकते हैं यानि कि थोड़े से अगर हम इफर्ट स्टाल सकते हैं लुक्स को सही कर सकते हैं तो क्यों ना सही कर ले यानि कि हमारे कपड़े पहनने ओरने का ढंग या हमारी स्किन डल हो रही है सो फेशियल अगर रिक्वार्मेंट है सो फेशियल करा ले दे सेम वे कई कि हमारे जो हाँब होते हैं वह बहुत श्यैभी हो रहे होता है तो उनको सही करए सकता है सब्सक्राइब होता है कि दिन भर टैलें घिस्ते जह रहते हैं ही घर से घर की दिखव करिए है तो यह ताइल ने चमकाई है लेकिन एक लिमेट तक और अगर उसमें डुमेस्टिक हेल ले सकते हैं तो जरूर लीजिए और अपने चेहरे को पहले जरूर चमका लीजिए तो यहां पर जो बात आती है कि कपड़े पहनने ओरने का धंग नहीं है यहां पर जो बात आती है कि कपड़े पहनने ओरने का धंग नहीं है होता क्या है कि जो लेडीज होती है वो यूशुली अपने ऊपर ही कटाती करती है यानि कि अपनी जब भी उन्हें शॉपिंग करनी होती है लोड साइट से अगर कुछ खरी सकते हैं और उन्हें लगता है कि उन्हें कौण सा कोई बड़ी हाईशाई जगे पर जाना है ऐसे कुर्टी खरीद लेते हैं ऐसे फुट्वियर्स खरीद लेते हैं ज्यादा दो निकलना नहीं थोड़ा बहुत निकलना है तो हमारा का जाएगा चाम चला हुए एडिट्यूट है उस काम चला हुए अटिट्यूद में जो हमारी परस्व्सनलीटी होती हैं वो भी काम चला हो जाती है जैसे हम अपने बच्चों के लिए ब्रैंडेट क्लोउज़ ले रहे हैं अच्छे ले या बेकार मत टालिए अच्छी जगह से लीजिए और देखिए कि जो आप पर अच्छे से सूट कर रहा है अपने घर का वाद्रोब अलग से मेंटेन करिए और बाहर कप्ड़े पहनने का जो वाद्रोब से वो भी मेंटेन करिए टाइम तो टाइम आपको लग रहा है कि मैनिक करने की भी कोशिश करिए क्योंकि शायद अब आपके रिष्टे की डिमांड है कि आपको टिंच हो रहा है और यह कहीं से भी कुछ गलत नहीं होता है टाइम होते होते कई भर क्या होता है कि हमारी खुद की पोस्नालिटी से चाम चला जाता है अपस में एक दूसरे पर हम ल कोई डूसरे लोग की नॉलिच बहुत अच्छी, दूसरे लोग के बात करने कर स्टाइल बहुत अच्छा है तो यह भी कोई एसी रॉकेट साइंस तलिये जिसको सीखा नहीं जा सकता है अगर आपको लग रहा है कि शीजों में कम ही आर तो यह से अपनी नॉलेज इंपार् प्रेंस, यह जो एक तक्षिया का लाम होता है, तुम्हें पता है दुनिया में क्या चलना है। तो फ्रेंट्स येस दुनिया देखने के लिए तो हम इधरूतर नहीं देख रहे होते हो और अगर हम बहुत जादा दुनिया देखने लगें तो भी हमारे life partner को दिक्कत हो जाती है कि येस दूसरे लोग शिकायत करने लगते हैं कि आपकी wife तो बहुत जादा ही बाहर निकलती या आपकी wife को हम देखा था तो तब भी हमारे life partner को दिक्कत होती है जब हमें ज्यादा exposures मिल जाते हैं यहां पर बीच का एक रस्ता अडॉप्ट किया जा सकता है कि येस I am to time update करते रहें चीजों की हवा लेते रहें क्या चला है क्या नहीं चला है और आज की date में नया क्या चला है ये जानना मुश्किल नहीं है तो येस हम सभी आज की date में पड़े लिखे हैं तो येस अपने पढ़ाई लिखाई का इस्तेमाल करिए अपने विवेक का इस्तेमाल करिए और येस अपने आपको बुद्दू जो बताया जा रहा है उसमें यकीन करना छोड़ है यानी कि तुम हर समय इंस्टागराम देखती रहती हो हर समय न में You will be very and tv लगी रहती हो चेंद यह कहीं न कहीं काफी हद तक सही होता है आज कलगी जो पीमेल से उनको अचान बहुत होते हो अपने टेंशन करने के लिए वी कहीं न कहीं यह फोन पर बिंचिन करती रहती है यह tv serials देखती हैं सो कहीं न कहीं वो relax हो जाती है तो friends ठीक है आप अपने आपको relax करिए छिल करिए बट येस बच्चों के साथ आपकी finding बनी रहे बच्चे आपके क्या करें उनकी पढ़ाई किस तरीके से चल लिए आप उसमें क्या अपना input दे सकते हैं कहां से value addition कर सकते हैं so yes अपनी ये सारी चीज़े जरूर update करिएगा क्योंकि yes बच्चे आपके खुद के हैं और yes जब ये चीज़े सुनो तो बुरा भी लगता है और बच्चों के results खराब आते हैं या बच्चों का behavior खराब होता है तो भी खुद को बुरा लगता है इसके साथ साथ जो ये advice दे रहा है उसको भी involve करिए और उससे कहिए कि भाई जब शाम को आप आ जाते हैं तो थोड़ा अपना valuable time प्लीज बच्चों को जरूर दीजिए साथ साथ friends यूशुली आजकल के husbands की जो एक अच्छी आदत पढ़ गई है बहुत जादा अच्छी आदत पढ़ गई है वो यह है कि वो फोन पर ही लगे रहते है अगर wife उन से कोई बात भी करती है तो भी वो फोन पर देखते देखते बात करते है लगता है कि पता नहीं क्या इंपोर्टेंट काम हो रहा है क्या इनकी चीजे छूटी जारी कौन से इंपोर्टेंट मीटिंग में सो जाएगा यूशुली अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो वह कहीं कोई रील देख रहे होते हैं फोन पर बिंजेकि कर रहा हुता हैं यह फोन पर ही पता नहीं क्यों अटके होते तो फिंटी जो फोन पर लगे रहना होता है यह वहाकई बहुत जादा हिट करता है और हट भी करता है कि भाई मैं अगर कोई जरूरी बात करें याने की वाइफ कोई जरूरी बात करें और हज्बन इस तरीके से फोन पर लगे पढ़े जो बुरा बहुत जादा लगता के सब 부탁 पनी कि जब तक अगला फोन उठाकर स्टेंध पर ना रगतें और कि आप की बात करने की शृत यह हु So yes, give respect and get respect, अपनी बात कहिए, be precise, बहुत सही शब्तों में करें, लेकिन yes, शर्त यही होने चाहिए कि अगले को पुरा अटेंशन देना होगा. साथ साथ friends, आज कलके husband की एक और आदत हो गई है, कि वो आउटिंग के लिए अकेले निकलते हैं, अपने friends के साथ निकलते हैं, मौज मसी करनी होती है, तो अपने friends के साथ करते हैं, और उनको लगता है कि यह जो चीजे है, यह जो life enjoyment है, वो wife के साथ तो कहीं हो ही नहीं सकता है और उसमें अगर wife उनको जादा बोल रही है, या जादा चलने की जित कर रही है, तो उनको लगता है कि yes, उनका सारा time spoil हो जाएगा, mode off हो जाएगा, और वो पूरे तरीके से अपनी life है, जिस तरीके से enjoyment चाहते हैं, वो नहीं हो पाएगा, तो friends, यहाँ पर बहुत जादा च स्थिती हो जाती है, कि yes, वो अपना time भी नहीं दे सकती है, पैसे खर्च करती है, तो उसके लिए भी सुनाया जाता है, बच्चों पर ध्यान नहीं दे रही है, तो भी सुनाया जा रहा है, so friends, बीच का रस्ता देखें कि yes, आप अपनी friends के साथ निकलिए जब उस समय जब आपके बच्चे घर पे नहीं है, the same way, जो chill करना है, enjoyment करना है, आपके husband उस परिवार की importance समझ रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं, बट आपको importance समझ रहे हैं, बच्चों के साथ enjoyment करना है, कुछ ऐसा chill करना है, जिसमें आपके बच्चे भी involved हो, so फरक क्या पढ़ेगा, आपके attitude जल्दी चेंज होने वाला नहीं है, लेकिन आप खुद में मस रहना सीख लीजिए, इस तरीके से रिष्टे में खिचाव आने लगता है, तो ये भी देखने को मिलता है, कि वाइफ को छोड़ कर जितने भी आस पास के रिष्टेदार होते हैं, जितने भी सारे रिष्टे होते हैं, friends होते हैं, सबको तवज़ो दी जाती है, except wife को, और ये जो चीज होती है, ये wife को सबसे ज़्यादा खटकती है, so friends, अगर आपको लग रहा है कि आपके husband, आपको जो मन मताबिक या, जो आपके husband को जो आपको तवज़ो देनी चाहिए, वो नहीं दे रहा है, so friends, yes, वहाँ पर आप समझ लिजए कि थोड़ा सा alarming point आ रहा है, अगला आपसे खिचना चाह रहा है, अगला आपसे दूरी बनाना चाह रहा है, और वहाँ पर ज्यादा अगले को छेप करने के बज़ाए, आपको अपने उपर focus करना है, बच्चों पर focus करना है, और अपने आपको और दिन पर दिन valuable बनाते रहना है, यानि कि रादर देन हर point पर शिकायत करने के आप उनसे क्यों मिल रहा है, या आपने उनसे क्यों बोला, या उसने ऐसे कैसे कहा, हर चीज में शिकायत करना बंद कर दीजए, क्योंकि दूसरों की हिम्मत आपको कुछ भी बुरा भुला ब अधर है, शुरू में बोलें जरूर, लेकिन अगर आपको attitude पता चला है, तो अपने आप समझ लिजे कि चीजों को किस तरीके से handle करना है, यानि कि जितनी चीजे आप परदाश कर सकते हैं, well and good, रिष्टों का लिहाज करिए, लोगों का मान सम्मान करिए, लेकिन अगर आप से उल्टा सिधा बोल रहे है, अपने limits क्रॉस कर रहे है, तो उनको उसी तरीके से मर्यादा में रखकर अच्छे शब्त में जवाब देना भी शुरू करिए, यहाँ पर बात यह आ रही है कि जिसको आपके मान सम्मान की रक्षा करनी चाहिए, वो तो चुप मारे रिष्टा नहीं होनी चाहिए, फिल्कुल होनी चाहिए, लास्ट बट नॉर्ट लीस्ट, कई बार ऐसे सफोकेटेड एट्मास्फियर पर होता गया है कि रिष्टा होता तो है, बट रिष्टा होता नहीं है, यानि कि वो रिष्टा चल तो रहा होता है, बट वो जिन्दा नहीं होता है इगर आपका है यह रिष्टा आपका और और आपको देखना पड़े का कहां पर कौन सी चीज गमी हो रहे हैं कहां पर और क्या चीज सारी गलति感 आपकी हुआ और यह ईसा हो नहीं कि सामने वाला गलती कर तो जरूर रहा है लेकिन वो इंसान खराब नहीं है तो कई पार जब हम चीजों की बहुत डेप्थ में जाते हैं चीजों को जानने समझने की कोशिश करते हैं सो चीजों के solutions मिलने लगते हैं तो friends अपने दिमाग को पूरे तरीके से खोलिए और अपने रिष्टे को हर लिहास से बचाने की कोशिश करिए Yes friends conclusion में भी सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि जब हम दूसरे तीसरे चौते लोगों को involve करने लगते हैं सो चौते पांचुए यह सारे जितने लोग होते हैं केवल और केवल हमें disturb करते हैं इसमें भी देखना पड़ेगा कि हो सकता है कि कोई अच्छी सला देने वाला मिल जाए सो वो हमें पता होता है कि कौन हमारी घर की रस्ती को बचाने की कोशिश कर रहा है लेकिन ज़्यादा तर जो लोग होते हैं वो नेगेटिव ही होते हैं तो फ्रेंड्स अपना दिमाग खुद यूज करें ठीक से चीज़ों को एवालुएट करें और अपने घर को बचाएं आपको अपनी कई प्रॉब्लम्स के सल्यूशन मिल गया होगे कौन सा सल्यूशन आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा और येस वीडियो पसंदा है तो उसको लाइक करना मत भूलेगा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलेगा और ऐसे ही लाइफ लेसंस जानने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजगा तो थांक्स अलॉट फोर गिविग मी दिसमस टाइन